नमस्कार, स्वागत है आपका loud India television पर। मैं हूं ashok wankhede। आज आपके सामने एक ऐसे शख्सियत को हम पेश कर रहे हैं, पहली बार लाउड india के दर्शक उन्हें, अ, उनसे रूबरू हो रहे हैं। अ, अनिल जैन मध्य प्रदेश से आते हैं, दिल्ली में काफ़ी दिनों से पत्रकारिता कर रहे हैं, लेखनी के धनी हैं, अ, और बेबाक लेखने के लिए, अ, लिखने के लिए जाने जाते हैं। अ, आज के समय में वो राष्ट्रद्रोही की कैटेगरी में आते हैं, जैसे आम जो पत्रकार हैं जो सच्चाई बयान कर सकते हैं उनको किया जाता है। आज अनिल जी को आपके सामने लाने का हमारा मकसद इसलिए है कि अनिल जैन वो जाबाज पत्रकार है जो कश्मीर जाकर वापस आए हैं और कश्मीर का first hand account, ground zero से रिपोर्टिंग, कश्मीर में क्या हो रहा है ये सब हम आकलन कर रहे हैं, कहीं विदेशी एजेंसियों से, कहीं बाहर के अखबारों से या सरकार जो प्रेस रिलीज देती है उससे। लेकिन कश्मीर में ग्राउंड रियलिटी क्या है ये अनिल जैन खुद चार दिन रह के आए हैं, वहाँ घूम के आए हैं, लोगों से बात कर रहे हैं। और मैं चाहता हूँ कि अनिल जी अपने जितने भी एक्सपीरियंस है वो साझा करें हमारे दर्शकों से। अनिल जी, लाउड india पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आ, आप बताइए, आप, आप जब कश्मीर में लोग जा नहीं रहे तो आपको क्या सूझी जो आप कश्मीर चले गए?
कश्मीर जाने का ये था कि जिस दिन से सरकार ने 370 एबॉलिश करने का फैसला किया था, उसी दिन से हम सोच रहे थे कश्मीर जाने का। कुछ मित्रों से बातचीत हुई बातचीत हुई और कार्यक्रम बना हमारा, और हम यहाँ से रवाना हुए।
अच्छा, आप क्या, क्या लगता है आपने कश्मीर में जब आप उतरे सबसे पहले एयरपोर्ट पे, वहाँ से आपको क्या माहौल लगा?
जी।
जो हम यहाँ जो सरकार बताती है वो था या जो आपने देखा वो मैं चाहता हूँ आप शेयर करें हमसे।
कश-, श्रीनगर एयरपोर्ट पर तो सामान्य स्थिति थी, लेकिन एयरपोर्ट से बाहर निकलते जो है, जो, जो हम एक मुहावरा यहाँ सुनते हैं कि चप्पे चप्पे पर सेना तैनात, वो मुहावरा वहाँ हकीकत में बिल्कुल दिखा, जहाँ हर 20 कदम पर जो है वो सीआरपीएफ के जवान और हर किसी गली पर जो है वो 10-20, अ, सीआरपीएफ के जवान वहाँ तैनात थे और पूरा तनाव का माहौल पूरे शहर में, अघोषित कर्फ्यू, और कहीं-कहीं सुबह 7 बजे जो दुकानें खुलना शुरू हो गई थी। हमने कुछ जगह रुक कर पूछा भी कि ये दुकानें जो है वो 7 बजे क्यों खुल रही है, तो उन्होंने कहा कि ये 2 घंटे के लिए खुल रही है, 9 बजे सब बंद हो जाएगी वापस। और 2 घंटे क्यों खुल रही है, तो उनका कहना यह था कि हम साफ़ सफाई के लिए खोलते हैं, किसी को कोई ज़रूरत का सामान खरी-, खरीदना हो तो वो खरीद सकता है और हमारे सामान को थोड़ी सी हवा लग जाए, लेकिन 9 बजे ये बोले सब बंद हो जाएगी।
ये स्वयंभू बंद करते हैं कि प्रशासन का कोई है?
स्वतः कोई किसी दबाव का, किसी का नहीं रहता है, सब अपने 7 बजे खोलते हैं और नौ साढ़े नौ बजे तक हर दुकान बंद हो जाती है।
रोड पे कोई चहल पहल, लोगों का आवागमन, जो सामान्य स्थिति जो शहर में होती है,
वो साढ़े, साढ़े नौ बजे तक रहती है सुबह। हाँ, साढ़े नौ बजे बाद फिर जो है वो हाँ
उसके पूरा, तो ये कब तक रहता है ऐसा माहौल?
शाम तक, रात तक, रात को साढ़े सात बजे के बाद तो फिर वहाँ कोई निकलता ही नहीं सड़क पर, फिर सिर्फ मिलिट्री के पैरामिलिट्री के फोर्स के जवान रहते हैं।
नहीं, सरकार ये भी दावा करती है कि स्कूल्स भी खुले हैं, कुछ जगह बैंक्स खुली है, कुछ जगह सरकारी ऑफिसेज ऑफिसेज भी खुले हैं।
सरकार बिल्कुल ठीक कहती है कि स्कूल खुले हैं, सरकारी ऑफिस खुले हैं, बैंक खुली है, लेकिन स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चे नहीं आते हैं। स्कूलों में टीचर्स आते हैं, बैंक में और सरकारी दफ्तरों में हाजिरी लगाने वाले कर्मचारी आते हैं, लेकिन वहाँ कोई काम नहीं होता और वो हाजिरी लगाकर चले जाते हैं। ऐसे ही स्कूल कॉलेजेस में होता है।
ये आपने कहाँ कहाँ देखा? आप श्रीनगर गए और कहाँ कहाँ गए आप?
श्रीनगर, शोपियां, पाम्पोर, सभी जगह कमोबेश यही माहौल।
तो इसका मतलब जब से ये अनाउंसमेंट हुआ है या उसके पहले से हम बात करेंगे, इस अनाउंसमेंट की जो तैयारी हुई है, जो यात्रा वापस बुलाई गई थी और वहाँ आर्मी पहुँच गई थी, उस दिन से आज तक, यानी जब तक आप थे, आपका कहना है वहाँ अघोषित कर्फ्यू है।
जी। जी, वहाँ सरकार को असल में ये जो सरकार ने फैसला किया पाँच अगस्त को, उसके पहले सरकार को ये उम्मीद थी कि बड़े पैमाने पर हिंसा होगी सूबे में, और उनने उस तरह से सारी तैयारी की थी। पैरामिलिट्री फोर्स वहाँ तैनात किए थे भारी मात्रा में, लेकिन वहाँ ऐसा कुछ नहीं हुआ। अभी भी नहीं हो रहा है। वहाँ न पथराव हो रहा है, न प्रदर्शन हो रहे हैं, न एनकाउंटर हो रहे हैं, जो हमेशा जिसके लिए कश्मीर बदनाम है, लेकिन वहाँ कुछ नहीं हो रहा है।
लेकिन वहाँ इसका मतलब अनाउंसमेंट के बाद आज तक हाँ। वहाँ हिंसा नहीं हुई, वहाँ हत्या ही नहीं हुई।
हाँ, सरकार इसी आधार पर कह रही है कि वहाँ शांति है, लेकिन वहाँ के लोगों का भी कहना है कि बिल्कुल वहाँ पर यहाँ पथराव नहीं हो रहा है, प्रदर्शन नहीं हो रहा है, लेकिन ये शांति जो है वो किसी तूफान के पहले वाली शांति है ये, और उसका सत्ताईस सितंबर का वो इंतज़ार कर रहे हैं कि सत्ताईस सितंबर के बाद हमारी लड़ाई क्या शक्ल लेगी आगे, वो तय होगा।
ओके, नहीं, इसके मायने क्या है सत्ताईस तारीख के मायने?
यूनाइटेड नेशन में वो इंतज़ार कर रहे हैं कि वहाँ प्रधानमंत्री narendra modi क्या बोलते हैं और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान क्या बोलते हैं, वो क्या मैसेज देंगे अपने भाषण में कश्मीर को लेकर। उसके आधार पर कश्मीर का मुस्तकबिल तय होगा और हमारी लड़ाई का स्वरूप तय होगा।
नहीं, लेकिन बात बात मैं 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 और साहब भी गए थे, संतोष जी भी गए थे, हम जब वहाँ गए थे तब हमने एक बात वहाँ महसूस की, लोग नाराज़ हो सकते थे लेकिन भारत के खिलाफ नहीं थे।
जी। जी। हम्म। हाँ।
भारत के साथ रहकर वो कुछ चीज़ें अपना विकास चाहते थे, अपना डेवलपमेंट चाहते थे।
हम्म।
वो जो हमारा हमने जो देखा और जो आपने देखा, इसमें क्या डिफरेंस है?
वहाँ तो हमारी जहाँ जहाँ भी जिनसे बात हुई है, करीब नब्बे प्रतिशत लोगों का यह कहना है कि 370 सरकार ने ख़त्म करके कश्मीर को आज़ाद कर दिया, और हमारा सरकार, भारत सरकार के साथ कश्मीर के लोगों का जो एग्रीमेंट था 1948 में जो हुआ था, वो एग्रीमेंट समाप्त हो गया। अब हम आज़ाद हो गए, सरकार ने हमें आज़ाद कर दिया है। अब हमारे लिए 370 कोई मायने रखता ही नहीं है, अब हमारे लिए सिर्फ है आज़ादी।
ये नब्बे प्रतिशत लोगों का वहाँ का मानना है कश्मीर वैली में।
वैली में आप वैली में बात करें, कश्मीर वैली में। और ये जो अब वहाँ पे जो केंद्र शासित प्रदेश घोषित किया, तो आपको कुछ लगता है उसमें कोई बदलाव आया है, लोगों को समझ में आ गया कुछ बदलाव, या कश्मीर का जो विभाजन हुआ उसको लेके कुछ लोगों की रिएक्शन?
वो कह रहे हैं कि हमारे लिए ये कोई मायने ही नहीं रखता है, वो केंद्र शासित प्रदेश पर हम पहले भी क्या बोले केंद्र शासित ही थे, तो हमारे लिए ये कोई मायने नहीं रखता कि केंद्र शासित प्रदेश कर दिया है, कश्मीर का बाइफर्केशन कर दिया उन्होंने, लद्दाख को अलग कर दिया है।
एक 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 बात आमतौर पे सब प्रचारित हो रही है, हाई कोर्ट ने भी आज एक कुछ डिसीजन दिया वहाँ पे कि लोगों को अरेस्ट किया गया है, अलग अलग बहुत सारे लोग जेल में हैं, बच्चों तक को जेल में डाल दिया गया है। ये ये जो है तो इसके बारे में एग्जैक्टली क्या क्या इन्फॉर्मेशन है आपके पास?
ये कुछ इलाकों में जो है गिरफ्तारियां हुई है और जिनके बारे में किसी को नहीं पता है, वो न अखबारों को, मीडिया को जानकारी दी है उन्होंने। और ये गिरफ्तारियां मुख्य रूप से श्रीनगर के सौरा इलाके में हुई है, डाउनटाउन इलाके में हुई है और बारामूला में, में हुई है, बारामूला शोपियां में हुई है।
अच्छा, तो ये कहाँ रखे गए हैं, कुछ किसी के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है और वो इन्फॉर्मेशन देने के लिए तैयार भी नहीं है।
ना ना,
तो लोगों का रिएक्शन क्या था इस पर?
बस लोगों का रिएक्शन सत्ताईस का है कि हम सत्ताईस के बाद तय होगा।
तो आपको क्या लगता है सत्ताईस के बाद हिंसा की जगह है वहाँ पे?
हाँ, उनकी बातचीत से जो मैसेज निकल के आता है वो ये है कि सत्ताईस के बाद फिर जो है वो ये शांति नहीं रहेगी जो अभी दिख रही है।
हम्म। क्योंकि सत्ताईस का जो इंतज़ार कर रहे हैं इसमें तो एक जो बड़े बिल्कुल स्वच्छ है कि भारत के प्रधानमंत्री narendra modi तो किसी भी हालत में जो उन्होंने डिसीजन लिया उस पर वो स्टैंड करते हैं, विश्व का पूरा समर्थन होने की बात भी हो रही है।
हम हम्म
दूसरी ओर इमरान खान लगातार कश्मीर को लेकर चिंता व्यक्त कर रहे हैं, ट्रंप बार बार ये बोल रहे हैं कि यदि मुझे बुलाया गया तो मैं बीच बचाव करने आ सकता हूँ। यूनाइटेड नेशन का अपना एक स्टैंड है, कई देश यूनाइटेड नेशंस में भी ये इशू उठाना चाहते हैं। ये सारे माहौल में जब सारी बातें क्लियर है, क्योंकि जो सत्ताईस तारीख को मैसेज जाएगा मुझे नहीं लगता कि इमरान कोई यू टर्न लेने वाले हैं, वो वही बात करेंगे जो लगातार बात करते आ रहे हैं।
नहीं, कश्मीर नहीं, कश्मीरी आवाम का मानना यह है कि अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी पर मैं भा, मैं भारत सरकार का समर्थन वैसा नहीं है जैसा प्रचारित किया जा रहा है, और उनके स्टैंड को समर्थन मिलेगा, मुस्लिम राष्ट्रों से समर्थन मिलेगा। और उनका ये मानना है कि ये मीडिया जो है वो कश्मीर को लेकर बिल्कुल गलत प्रचार कर रहा है, जो तथाकथित जिसको नेशनल मीडिया कहा जाता है वो वो वहाँ पर उनके ओबी वैन खड़े हुए हैं श्रीनगर में, लेकिन वो शहर में कहीं जाते नहीं हैं। वो वहीं से जो है वो कोई दस बारह वाहन अगर एक साथ निकलते हैं तो उसका शॉट लेते हैं और दिखाते हैं कि कश्मीर श्रीनगर सामान्य है और आवागमन जारी है लोगों का, जनजीवन सामान्य है।
तो नेशनल मीडिया के प्रति कश्मीर के जो आम जनता जिनसे आप बात की है उनका क्या है रवैया?
हाँ, उनका कहना है कि नेशनल मीडिया के जो टीवी चैनल के बड़ी बहस और छोटी बहस और जिस तरह के बहस वो कार्यक्रम होते हैं शाम के, वो कभी कनाट प्लेस पे सेट लगा के करते हैं, कभी india गेट पे सेट लगा के करते हैं, वो कभी हमारे यहाँ शेर कश्मीर कश्मीर स्टेडियम में आके सेट लगा के करे इस तरह का कार्यक्रम, या डल झील के किनारे करे, या लाल चौक में करे कभी वो।
हम्म। कुल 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 ये बात सामने आती है कि दिल्ली के पत्रकारों के प्रति काफ़ी रोष है, तो आप भी तो दिल्ली से गए, तो क्या आपको भी ये कहीं लोगों का सामना करना पड़ा, लोगों के गुस्से का?
दो तीन जगह करना पड़ा, पत्थरबाजी भी का, का सामना भी हुआ हमारा। लेकिन उसके बाद जब हमने बताया कि हम कश्मीर का दूसरा पक्ष भी जो है जानने के लिए यहाँ आए हैं, जो नेशनल मीडिया दिखा रहा है, हम उससे हटकर जो है वो दूसरा पक्ष भी देखने आए हैं, उनको भरोसा हुआ हमारी बातों पर। और उसके बाद फिर हम, लेकिन ये सफाई हमें, ये स्पष्टीकरण सब जगह हमें देना पड़ा कि हम नेशनल मीडिया से अलग हैं जो मेन स्ट्रीम मीडिया से।
लेकिन एक अनिल जी, आपने कहा कि वहाँ शांति है, लेकिन वहाँ का यूथ यदि आक्रोशित है तो वहाँ का यूथ क्या सोचता है, वो क्यों शांत बैठा हुआ है?
जी। नहीं, वहाँ का यूथ बिल्कुल शांत नहीं है। वहाँ इंटरनेट और मोबाइल बंद होने की वजह से मोटा फ़र्क, सबसे बड़ा फ़र्क ये पड़ा है कि जो कॉलेज में इंजीनियरिंग और ख़ास करके इंजीनियरिंग के जो स्टूडेंट हैं वो डिप्रेशन के शिकार हो रहे हैं। दो बच्चों के पागल होने की खबर भी वहाँ पर जो है वो हम जिस दिन आए उसी दिन हमें ये मिली कि वो मानसिक रूप से जो है वो विक्षिप्त हो गए।
क्यों क्यों क्यों, किस वजह से?
इंटरनेट बंद है, पढ़ाई कैसे करें वो? और इंजीनियरिंग की पढ़ाई में तो इंटरनेट मस्ट रहता है।
तो ये
और वहाँ के नौजवान ही नहीं, वहाँ के किसी आप आठ साल के बच्चे से भी अगर कहेंगे कि कश्मीर में क्या होना चाहिए तो वो ये कहेगा आज़ादी।
तो ये जो सरकार प्रोपेगेंडा कर रही है, वहाँ गवर्नर है सरकार के, वो गवर्नर भी बड़े माने जा माने जाते हैं आप बेबाक बोलने के लिए। ये सारी चीज़ होने के बाद भी कभी प्रधानमंत्री मन की बात करते हैं, डोभाल साहब बार बार वहाँ जाते हैं, क्या ऐसा हिंड्रेंस आपने देखा कि जो केंद्र सोचता है, जो केंद्र की लीडरशिप सोचती है, वो विचार अभी तक उन आम जनता के तक पहुँचे नहीं हैं या वो एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है?
नहीं, वहाँ उसमें यह हुआ है कि सरकार की ओर से सबसे बड़ी गलती ये हुई कि जहाँ वहाँ जो संविधान की बात कर सकते थे कश्मीर में लोग, राजनीतिक नेतृत्व वहाँ का, सरकार ने उसको भी अप्रासंगिक बना दिया है वहाँ पर।
हम्म।
उसको जेल में डाल के वहाँ जनता से संवाद करने वाला कोई है नहीं, रा, राज्यपाल पर लोग भरोसा करते नहीं हैं। जो सुरक्षा सलाहकार हैं वो उनकी हंसी उड़ाते हैं वहाँ पर। उनका ये कहना है कि ये आते हैं और प्रायोजित कार्यक्रम के चले जा करके चले जाते हैं। सरकार अपनी सामान्य स्थिति दिखाने के लिए वहाँ सरकार ने ये किया है कि जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको सरकार पंद्रह सौ रुपये रोज़ दे रही है कि आप दुकान लगाइए अपनी सड़क पर, आपका धंधा चले या न चले, शाम को आइए और पंद्रह सौ रुपये हमसे ले जाइए।
ये
तो स्ट्रीट वेंडर दुकानें लगा रहे हैं।
वो दुकानें लगा रहे हैं,
हाँ, वो कोई खरीदने वाला नहीं है।
खरीदने वाला कोई, कोई उन ख-, थो, थो, थोड़ा बहुत कुछ खरीदते भी हैं लोग, लेकिन उसका कोई बहुत ज़्यादा असर नहीं है। वो दुकान लगाते हैं, कपड़े की दुकान लगाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स जो है उसकी दुकान लगाते हैं सड़कों पर।
अच्छा, एक बार बार बीच में आता था कि आतंकवादी काफ़ी तादाद में मारे जाते थे और आर्मी के यूनिट्स को बहुत सक्सेस होती थी, लोकल पुलिस को सक्सेस होती थी। अब जब से थर्टी फाइव ये और ये मसला हुआ, तो क्या वहाँ आतंकवादियों का हत्या वैसे ही बरकरार है या
लोकल पुलिस से एक तो उन्होंने हथियार ले लिए हैं, अब लोकल पुलिस के हाथ में सिर्फ डंडा है, बड़े वेपन्स जो हैं वो लोकल पुलिस के पास नहीं है, वो सिर्फ पैरामिलिट्री फोर्स के पास है पास है।
पास है?
और पहला पैरामिलिट्री फोर्स को वहाँ का नौजवान जो है वो अपना दुश्मन मानता है कि दुश्मन देश की सेना है। और सोरा में ये हालत है कि सोरा में घुसने के सात रास्ते हैं। श्रीनगर का जो सोरा इलाका है वो वहाँ के लड़कों ने जो है वो सातों रास्ते ब्लॉक कर दिए हैं। और वहाँ जो केबल बिछा हुआ था जियो का, उस केबल का उपयोग उन्होंने उखाड़ उखाड़ के जो है वो रास्ते ब्लॉक करने में किया है। रात को वो उसमें करंट छोड़ देते हैं ताकि जवान घुसने नहीं पाए उस बस्ती में। तो उनका ये मानना है कि जवान अगर घुसते हैं तो वो फिर किसी भी घर में घुसते हैं, किसी को भी पकड़ लेते हैं, किसी भी महिला के साथ बेइज्जती वो करते हैं वो। तो वो और उन्होंने रोड भी खोद दिया है ताकि वहाँ का वहाँ फोर्स का वाहन भी नहीं जा सके वहाँ पर, सातों रास्तों पर।
तो जब इतना कड़ा कड़ी कड़ी वहाँ फोर्स है, वहाँ ये सब कुछ है, तो ये होने कैसा दिया उन्होंने और ये फिर रिपेयर क्यों नहीं किया जाता रोड ऐसा? अब यदि इतनी इतने हालात तो इतनी कमज़ोर तो फौज भी नहीं है कि ये सब कुछ होते हुए भी चुप रहे।
नहीं, ये वहाँ होता है रात को सात बजे के बाद। वहाँ सात बजे के बाद जो है वो पत्थर भी चलते हैं और पैलेट गन गन भी चलते हैं।
अच्छा, तो ये हो रहा है।
हाँ, वो उन इलाकों में, डाउनटाउन इलाके में होता है और सोरा में होता है।
तो आपके होते हुए कुछ कैजुअलिटीज़ वगैरह रिपोर्ट हुई है वहाँ पे?
आ, नहीं, कैजुअलिटी श्रीनगर में नहीं हुई है,
वहाँ कोई बिजनेस वाले या उद्योगपतियों से बात हुई आपकी किसी?
दुकानदारों से हुई।
हाँ,
उनका और वहाँ के लोगों का, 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 का कहना है 370 के बारे में कि सरकार का ये दावा बिल्कुल ठीक है कि 370 हटने से यहाँ डेवलपमेंट होगा। बोले हम मानते हैं कि यहाँ इंडस्ट्री लगेगी, लोगों को रोज़गार भी मिलेगा, नए स्कूल कॉलेजेस भी खुलेंगे, लेकिन मिलिटेंसी कैसे ख़त्म होगी? बोले इससे इससे बोले मिलिटेंसी ख़त्म नहीं होगी। हमने उनसे कहा कि भाई यहाँ के जब लोगों को रोज़गार मिलेगा तो तो उनने कहा कि तालिबान से जो लड़ा के आएंगे उनका क्या करेगी सरकार?
जो बाहर से इन्फ्लेट करके आते हैं।
हाँ
लेकिन लोग यदि लोकल लोग यदि साथ दे सरकार का, तो बाहर के लोग कब तक दम मार सकते हैं?
हाँ हम्म। उनका कहना है कि भाई यहाँ हमारा टारगेट जो है वो अब आज़ादी है, हमारा टारगेट विकास नहीं है, हमारा टारगेट जो है वो जॉब नहीं है, ये कुछ भी नहीं है, अब सिर्फ आज़ादी।
तो
और इसमें लड़ाई में जो हमारी मदद करेगा हम उसके साथ।
वहाँ पे ये जो कश्मीर को लेके कि भाई कश्मीर यदि हो गया तो कुछ नेताओं ने बयान दिए थे, हरियाणा के मुख्यमंत्री खास तौर पे,
ना, उन बयानों को लेकर वहाँ पर बहुत रोष है। और मनोहर लाल खट्टर का जो बयान यहाँ पर छपा था और सोशल मीडिया में वायरल हुआ था, उसके उन्होंने बड़े बड़े होर्डिंग्स लगाए उस बयान के और उसको प्रचारित कर रहे हैं। और उनका कहना यह है कि वहाँ हरियाणा के चीफ मिनिस्टर ने, वहाँ के कुछ एम एल एज ने, वहाँ के कुछ BJP के एम पीज़ ने इस तरह के बयान दिए कि अब कश्मीरी लड़कियों से हम शादी कर सकेंगे, उनको बहू बना के ला सकेंगे। उसको प्रधानमंत्री ने या amit shah ने कहीं जो है वो कंडेम नहीं किया उनके बयानों को। इससे ये जाहिर होता है कि पार्टी का समर्थन उनके बयानों को प्राप्त है और प्रधानमंत्री और amit shah भी उसी जहनीत के हैं जिस जहनीत के मनोहर लाल खट्टर हैं।
ये उनका
ये उन लोगों का कहना है।
आपको अनिल जी, अंत में आप आप क्या कहना चाहते हो कि आज आज जो कश्मीर की स्थिति है, आप एक सीनियर जर्नलिस्ट भी है, आपका आकलन एक राजनीतिक विश्लेषक के तौर पे यदि कश्मीर की स्थिति को आज यदि आप हमारे दर्शकों को बता पाएँ कि एग्जैक्टली कश्मीर की स्थिति क्या है, आने वाले समय में आप कश्मीर को क्या देखते हैं?
जी। कश्मीर की स्थिति यह है कि 370 अभी तक कश्मीर को जो है वो भारत से जोड़े हुए थी तकनीकी रूप से और संवैधानिक तौर पर। तीन सौ वो ख़त्म कर, विशेष दर्जा ख़त्म करने के बाद कश्मीर का वो रिश्ता भारत के साथ जो था वो ख़त्म हो चुका है। और जो मसला अभी तक यूनाइटेड नेशन में नहीं गया था, तीस साल से लगातार कश्मीर में आतंकवाद चल रहा है लेकिन नहीं गया था, लेकिन 370 ख़त्म होने के बाद वो अब उसका अंतर्राष्ट्रीयकरण हो चुका है और अब उससे सरकार भी पीछे नहीं हट सकती और न कश्मीरी आवाम पीछे हटने को तैयार है। और एक तरह से यह मामला यह है कि आ, साउथ एशिया में एक नई गाज़ा पट्टी जो है वो तैयार हो।
बनने को तैयार। यदि आपको लगता है अमेरिका के राष्ट्रपति यदि इंटरवेन करता है, स्थितियाँ बदलती है और कहीं ना कहीं एक मानवता के दृष्टिकोण से कि भैया कश्मीर का सॉल्यूशन कहीं ना कहीं निकलना ही चाहिए, तो वहाँ की जनता क्या सॉल्यूशन सोचती है?
हाँ, आज़ादी, आज़ादी के अलावा उनका
लेकिन आज़ाद कश्मीर हो नहीं सकता, कश्मीर भारत का अंग है, ये हम सब जानते हैं।
हाँ।
ऐसे में आप आ, क्या सॉल्यूशन दे सकते हैं सरकार को?
नहीं, हमने वहाँ के लोगों से कहा कि भाई महबूबा मुफ्ती और फारूक अब्दुल्ला ये ऑटोनॉमी की बात करते हैं। उनने कहा वो बकवास करते हैं और उनकी यहाँ कोई वाइज नहीं है अब। और बोले वो सरकार से की अंडरस्टैंडिंग के साथ वो जेल में है अभी, अगर वो बाहर होते तो पता नहीं जनता उनके साथ क्या सलूक करती। इसलिए उन्होंने अपनी सुरक्षा के तहत सरकार से मिलकर अपने आप को गिरफ्तार करवाया है, नज़रबंद करवा रखा है।
ऐसा उनके लोगों, वहाँ के लोगों की सोच है।
हाँ हाँ।
लेकिन इस स्थिति को ठीक करने के लिए आप क्या सोचते हैं, क्या होना चाहिए?
अभी तो है?
गंभीर गंभीर प्रश्न है, गंभीर प्रश्न है।
<laughs> बहुत गंभीर सवाल है और इसका सवाल जवाब तो भारत न भारत सरकार के पास है और न कश्मीरी आवाम के पास है।
हम्म। हाँ। स्थिति बिल्कुल हाथ से बाहर गई है, ऐसा आपका कहना है।
बिल्कुल।
चलो, अनिल जी ने अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। अनिल जी ने जो स्थिति वहाँ है वो हमको बताई, लेकिन हम सब दर्शक, अनिल जी और मैं खुद, हम सब loud India tv के लोग भी जानते हैं कि भारत और कश्मीर ये एक है, कश्मीर भारत का एक अंग है, कश्मीर भारत से अलग नहीं हो सकता। लेकिन जो लोगों के मन में है वो हमने बयां करने का प्रयास किया, लेकिन हम आज भी सरकार से अपेक्षा करते हैं कुछ ना कुछ इसमें से डेडलॉक टूटना चाहिए, कहीं ना कहीं संवाद स्थापित होना चाहिए। और जो कश्मीरी है, जो अपने आप को कश्मीरी कहते हैं, हम जिन्हें भारतीय कहते हैं, वो फिर से भारतीय बने, उनके मन में ये भारतीयता का बोध हो। कहीं ना कहीं सरकार को कुछ और लेवल पे काम करने की ज़रूरत है, कहीं ना कहीं संवाद स्थापित करने की ज़रूरत है, कम्युनिकेशन गैप जो है उसको तोड़ने की ज़रूरत है। ये बात तो तय है कि कश्मीर को कोई भारत से अलग नहीं कर सकता। कश्मीर भारत का अंग है, कश्मीर भारत के साथ रहेगा। सवाल है कश्मीरियों का, उन कश्मीरियों को भारतीय बनाने की ज़रूरत है। हम जानते हैं प्रधानमंत्री narendra modi के बारे में लोग कहते हैं मोदी है तो मुमकिन है, तो शायद ये भी मुमकिन हो जाए। फिलहाल तो अनिल जी ने जो बताया, तो जो बाकी चीज़ें हमारे पास भी आ रही थी लेकिन जिसकी पुष्टि नहीं हो रही थी, स्थितियाँ बहुत गंभीर है। चलो सब मिलके हम भगवान से प्रार्थना कर सकते हैं कि सब कुछ ठीक हो। कश्मीरी में भी वही पुराना स्वर्ग जिसको कहते थे, वो स्वर्ग की जैसी स्थिति थी वो स्थापित हो और एक बार फिर भारत कश्मीर का जो मसला है कहीं ना कहीं इसका सोल्यूशन निकले। इसके साथ धन्यवाद, देखते रहिएगा loud India tv.